हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू, आप सबके प्यारा दुलारा छोटा सा नन्हा मुन्ना भाई आपके सामने आ गया है और आ गया है तो देख सकते हैं क्या लेकर के आया है। गाइस यहां पर आपको दिख रहा होगा jivan kal। jivan kal किसे कहा जाता है? गाइज आपसे पूछा जा सकता है कि jivan avdhi kise kahate hain, jivan kal kise kahate hain, jivan kal क्या है, जीवन काल की परिभाषा क्या होती है। तो आपको बिल्कुल डरना नहीं है, आज जो बताने वाला हूं वही लिखकर आ जाना है। तो गाइज यहां पर ध्यान दीजिए। गाइज यहां पर आपको दिख रहा होगा jivan kal, जिसे इंग्लिश में कहते हैं लाइफ स्पैन, ठीक है। यहां पर आप गौर कीजिए, लिखा हुआ है कि जन्म से लेकर के प्राकृतिक मृत्यु तक कि समय को जीवन काल कहते हैं। मेरे प्यारे साथियों, जन्म तो सभी जीवों का होता है और सभी जीव छोटे से लेकर के बड़े बड़े हो हो के करके मर जाते हैं। मतलब कोई भी जीव जन्म लिया है तो वो धीरे धीरे बड़ा होगा, बड़ा से बूढ़ा होगा और बूढ़ा होकर के वो मर जाएगा। तो जब कोई जीव जो होगा जन्म लेगा और बूढ़ा होकर मर जाएगा खुद ब खुद, तो उसको हम कहेंगे कि वो प्राकृतिक उसका मृत्यु हो गया, मतलब खुद मर गया। तो कोई भी जीव का जन्म से लेकर के, कोई भी जीव जन्म लिया है तो वो कभी ना कभी मरेगा ही बूढ़ा होकर के। तो वही हो जाता है जन्म से लेकर के प्राकृतिक मृत्यु। यानी प्राकृतिक मृत्यु क्या कि मतलब जन्म लिया है तो खुद मरना चाहिए, ना कि कोई गोली मार दे, कोई चाकू मार दे, ऐसे नहीं। जन्म लिया है तो खुद मर जाएगा, तो आप उसे कह सकते हैं कि उसका क्या हो गया, प्राकृतिक मृत्यु। तो जन्म से लेकर के प्राकृतिक मृत्यु तक का जो भी समय होता है वही हमारा हो जाता है जीवन काल। तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है आसानी से, जन्म से लेकर के प्राकृतिक मृत्यु तक के समय को जीवन काल कहते हैं, ठीक है। जैसे में मैंने लिख रखा है कि कोई भी जीव अगर मान लेते हैं 2000 ईस्वी में जन्म लेता है और 2022 ईस्वी में मर जाता है, तो 2000 से लेकर के 2022 ईस्वी के बीच में जो भी उसका समय होगा वही उसका जीवन काल हो जाएगा। उसी प्रकार अगर कोई भी जीव 1900 ईस्वी में जन्म लेता है और 1980 ईस्वी में वो मर जाता है, तो 1900 और 1980 के बीच में जो भी जन्म उसका जो समय होगा वही उसका जीवन काल हो जाएगा। तो इसी प्रकार आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, आसानी से मैंने लिख रखा है कुछ जंतुओं का जीवन काल। यहाँ पर हाथी जो हमारा होता है वो 75 वर्ष जीता है, मतलब हाथी का जीवन काल कितना हो जाएगा, 75 साल। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। आगे और भी मैंने लिख रखा है कुत्ता 15 से 16 वर्ष, तितली 1 से 2 सप्ताह, कौवा 15 वर्ष, गुलाब 10 वर्ष, केला 25 वर्ष। इसी तरह आगे और भी मैंने लिख रखा है गाय 26 वर्ष, तोता एक सौ तिरसठ वर्ष, घोड़ा 50 वर्ष, फल मक्खी 30 दिन, मगरमच्छ 60 वर्ष। इसी तरह और भी आगे हैं, देख सकते हैं मैंने लिख रखा है बरगद 200 से 500 वर्ष और धान 4 महीना, कछुआ 100 से 150 वर्ष, पीपल जी हाँ 250 वर्ष, 250 नहीं 2500 वर्ष जीता है।
ठीक है, और आम हो गया 200 वर्ष, मनुष्य 55 से 60 वर्ष। तो यहाँ पर मैंने कुछ जंतुओं का जीवन काल बताया है, तो और भी आप सर्च मारकर देख सकते हैं। आशा करता हूँ कि मैं जो भी आपको बताया हूँ वो आपको आसानी से आ गया होगा। तो जीवन काल की परिभाषा ये रहा। आप इसे लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए वीडियो को रोककर। तब तक के लिए मिलते हैं एक और नए दिन एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।